जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर सैनियों, लाडो लाडलियों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल commando academy. दोस्तों कल आप सबका रिजल्ट आ गया है और अब जैसे ही रिजल्ट आया है तब से बच्चों की एक बेचैनी बढ़ गई है, क्योंकि जो फाइनल स्कोर है उसको देखने की, फाइनल स्कोर की बात इसलिए करूँगी कि फाइनल स्कोर देखने की जो आपको डेट दी है लाडलो, वो डेट दी है सत्ताईस चार, यानी सत्ताईस चार के बाद में आप अपना फाइनल स्कोर देख पाओगे कि नॉर्मलाइजेशन से आपका कितने स्कोर बढ़ा है और कितना क्या रहा है। तो अब एडमिट कार्ड कब जारी होंगे फिजिकल के, क्योंकि कुछ बच्चे हैं जैसे आपका नाम आ गया फिजिकल के लिए, लेकिन जो आपकी स्टेट की कट ऑफ है वो नंबर ज़्यादा, जैसे मान के चलिए कि आपके एक सौ दो नंबर है पर आपका लिस्ट में नाम है और आपकी स्टेट की कट ऑफ एक सौ दस है, इसका मतलब क्या है कि आठ नंबर से ज़्यादा आपके क्या हुआ है, नॉर्मलाइजेशन हुआ है। तो बच्चे पूछ रहे हैं कि सर अब फिजिकल के जो एडमिट कार्ड है वो कब जारी होंगे, ठीक है, क्या वो पंद्रह तारीख से जारी होंगे या अब सत्ताईस तारीख से फिजिकल शुरू होगा हमारा। तो देखिए जो पंद्रह चार की जो फिजिकल डेट है ना, ये कौन सी डेट है लाडलो, ये टेंटेटिव डेट है, यानी फिक्स नहीं है कि पंद्रह तारीख से शुरू हो, लेकिन फिर भी पंद्रह तारीख की डेट आ रखी है। तो मैंने आपको बोला था कि फिजिकल पोस्टपोन नहीं होगा, पहले भी बोल रहा था, भले रिजल्ट दस तारीख को भी क्यों ना आए, फिजिकल पोस्टपोन नहीं होगा। अब जो आपके एडमिट कार्ड भी अगर पंद्रह तारीख से फिजिकल होगा तो मान के चलिए आपके दस तारीख से पहले पहले एडमिट कार्ड आपके हाथ में होंगे, दस चार से पहले पहले। अगर दस चार से पहले आपके एडमिट कार्ड आ जाते हैं तो इसका मतलब है कि पंद्रह तारीख से फिजिकल होंगे। अगर दस तारीख तक आपका एडमिट कार्ड नहीं आता है तो फिर हो सकता है कि सत्ताईस तारीख से आपका फिजिकल शुरू हो या सत्ताईस तारीख के बाद ही शुरू हो। लेकिन अगर आप पूछोगे सर ज़्यादा चांस किसके, तो मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि आपको तैयारी करनी है। जिन बच्चों के मान के चलिए कुछ ऐसे बच्चे होंगे जैसे उनकी फिजिकल की कट ऑफ एक सौ बीस गई है, उनके नंबर भी एक सौ बीस है। सबसे ज़्यादा परेशान वाले बच्चे ये है, सबसे ज़्यादा परेशान जो बच्चा है वो ये बच्चा है। क्यों? क्योंकि इसकी जो फिजिकल की कट ऑफ वो भी एक सौ बीस है और इसके नंबर भी एक सौ बीस है। तो मैं ये बोल रहा हूँ कि आपको बहुत अच्छे से तैयारी करनी है। क्या पता नॉर्मलाइजेशन में आपके दस अंक ऊपर हो या पाँच अंक ऊपर हो और आपका नौकरी में नाम आए, लेकिन अगर आप फिजिकली नहीं कर पाए तो फिर आगे के पड़ाव में जा सकते हो क्या? कतई नहीं। इसलिए आपको बहुत अच्छे से फिजिकल की तैयारी करनी है अभी से, और मान के चलना है कि पंद्रह तारीख से ही आपका फिजिकल शुरू होगा, पंद्रह चार से ही आपका फिजिकल शुरू होगा। इस चीज़ को ध्यान में रखना है पूरा का पूरा, ठीक है, कि पंद्रह तारीख से ही आपका फिजिकल होगा लाडलो, ये आपके हर समय ध्यान में रहने वाली बात है, ठीक है। पंद्रह तारीख से आपका फिजिकल होगा। सत्ताईस तारीख से होने के चांस जब है जब आपके दस तारीख तक एडमिट कार्ड नहीं आते हैं, तो फिर सत्ताईस के बाद ही फिजिकल होगा, ये फिक्स है। लेकिन जहां तक मुझे लगता है एसएससी ने जैसे कल रिजल्ट दिया है तो हो सकता है कि आज या कल में आपके एडमिट कार्ड जारी हो जाए। आज तो संडे का दिन है तो शायद आज ना हो पाए, लेकिन कल आपके एडमिट कार्ड जारी हो जाए जिन भी बच्चों का फिजिकल है, फिजिकल की लिस्ट में नाम है।
ठीक है, अगर 10-11 तारीख तक फिजिकल के लिस्ट ये नहीं आते हैं ना तो फिर 27 के बाद ही होगा, क्योंकि फाइनल स्कोर से फिजिकल का कोई लेना देना नहीं है। उन्होंने फिजिकल क्वालिफाई बच्चों की लिस्ट डाल दी है, तो इसका मतलब है अब उन बच्चों को प्रिपेयर हो जाना है जिनके लिस्ट में नाम है। ठीक है लाडलो, एडमिट कार्ड हो सकता है 10 से 11 तारीख के बीच में आपके पास में अवेलेबल हो जाएंगे। जय हिंद, जय भारत।